हम देखते हैं कि फिल्में भी ऐसी है जिनका अचानक से China में हम सैकड़ों करोड़ का कलेक्शन देखते हैं, तो ये क्या है, इसके पीछे क्या कारण है, नहीं है, ये ये भी तो जांच होनी चाहिए ना, पता तो चल, इस पर कम से कम जांच तो हो, सही गलत जो भी है वो बातें सामने आए। ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम, सबका स्वागत है दोस्तों। कैसे हैं आप सब दोस्तों? सबसे पहले तो वीडियो को Like और Share कर दीजिए, और जो नए मित्र वीडियो देख रहे हैं प्लीज चैनल को Subscribe अवश्य करना और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलना। दोस्तों <laughs> आज मैं बहुत बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि न्यूज़ ही इतनी बढ़िया, महत्वपूर्ण और हृदय को प्रसन्नता देने वाली सामने आई है। देखिए, पिछले काफ़ी लंबे समय से पूरे देश भर से ये मांग उठ रही थी, मोदी सरकार से ये बार बार लगातार पूछा जा रहा था लोगों के द्वारा कि हम देख रहे हैं देश में कई सारे तथाकथित पत्रकार हैं, तथाकथित फैक्ट चेकर्स हैं, जो बिना तथ्यों की बिल्कुल झूठी बातें स्प्रेड कर रहे हैं, देश को अंदर से अस्थिर करने का प्रयास कर रहे हैं, प्रोपेगेंडा स्प्रेड कर रहे हैं, देश विरोधी बातें वो फैला रहे हैं। ये हम लगातार देख रहे थे और उन पर China से, विदेशी ताकतों से फंडिंग के आरोप भी समय समय पर लगते रहे हैं। तो लगातार लोग पूछ रहे थे कि भाई इन पर आखिर कार्यवाही क्यों नहीं हो रही, मोदी सरकार इन पर कार्यवाही क्यों नहीं कर रही। ये लगातार सोशल मीडिया पर भी आपने ऐसे काफ़ी सारे कमेंट्स पिछले काफ़ी लंबे समय से लोग ये बातें कर रहे थे। केवल यही नहीं, इन तथाकथित पत्रकारों की ही बात नहीं, तो Bollywood के भी जो अचानक से कुछ ज़बरदस्ती की हिट फिल्में हमें देखने को मिल रही है, उनमें प्रोपेगेंडा वगैरह वो तो काफ़ी लंबे समय से, दशकों से ही चलता आ रहा है, पर अभी हम हाल ही के समय में हम देख रहे हैं कि कुछ ज़बरदस्ती की हिट फिल्में, उनको ज़बरदस्ती हिट दिखाने के लिए जो हथकंडे वगैरह है, तो इस पर भी देश की जनता प्रश्न उठा रही है, इसकी भी जांच करने की मांग हो रही है कि इसमें कोई कहीं मनी लॉन्ड्रिंग या ब्लैक का वाइट वगैरह कुछ भी, जो कुछ भी है, ईडी को, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को इसकी जांच करनी चाहिए, क्योंकि ये कोई छोटी बात तो कम से कम नहीं लग रही। देश भर से इसकी मांग तो उठ रही है। अब फिल्मों के कलेक्शन पर जांच होगी नहीं होगी या हो भी रही होगी वो तो एक अलग विषय है, पर अभी पत्रकारों पर तो हम देख रहे हैं कि आज सुबह इतनी बढ़िया न्यूज़ सामने आई कि जो China से foreign funding का जो केस था उसमें दिल्ली पुलिस ने कई सारे पत्रकारों को डिटेन किया है। इसमें प्रमुखतः Abhisar Sharma, Urmilesh, former NDTV managing editor Aunindyo Chakraborty, ऐसे कुछ पत्रकारों को डिटेन किया गया है। दिल्ली पुलिस कार्रवाई कर रही है। आज सुबह तीस अलग अलग जगहों पर NewsClick से जुड़े हुए जो इंडिविजुअल्स हैं, पत्रकार हैं, उनके ऑफिसेस आदि अलग अलग जगहों पर तीस जगहों पर एक साथ दिल्ली पुलिस ने रेड की। फॉरेंसिक डिपार्टमेंट को साथ में लेकर के उनके लैपटॉप हो, फ़ोन आदि हो, सब कुछ उनको जब्त किया गया है। और ईडी का तो केस चल ही रहा था, उसके साथ में ईडी के केस के साथ में ही दिल्ली पुलिस ने एक नया फ्रेश यूएपीए के अंडर केस रजिस्टर किया है। और यूएपीए टेरर एक्टिविटीज़ और टेरर फंडिंग से जुड़ी हुई धारा है, तो कोई तो ये कोई छोटी बात नहीं है। और ये अचानक से अभी कार्यवाही हुई ऐसी बात नहीं, दो हज़ार इक्कीस से ये जांच चल रही है। हालांकि दो हज़ार इक्कीस में हाईकोर्ट ने जो NewsClick का एडिटर इन चीफ है प्रबीर पुरकायस्थ, उसे इन्वेस्टिगेशन में कोऑपरेट करने के लिए कहा था दिल्ली पुलिस से, पर उसे अरेस्ट ना करे ऐसा हाईकोर्ट ने कहा था। पर अभी दिल्ली पुलिस ने यूएपीए के अंडर नया केस रजिस्टर किया है कि अभी इतने लंबे समय से जांच चल रही तो बहुत सारी बातें जो भी है सबूत आदि दिल्ली पुलिस के हाथ में लगे होंगे, उसके बाद में ही ये कार्रवाई होते हुए हम देख रहे हैं। और <clears throat> अभी दो महीने पहले अगस्त में न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट आई थी, जिसके माध्यम से ये जो पूरी इनका जो नेटवर्क है फंडिंग का China से वो सामने आया था। मैं आपको पढ़कर बताता हूँ। After the ED investigation in 2021, an investigation by the New York Times in August 2023 uncovered an ecosystem of activist organizations, non-profits, uh, NGOs आदि, shell corporations uh, and their intimate ties to China and Chinese propaganda. Notably, Neville Roy Singham is at the heart of this network. The article read, what is less known and is hidden amid a tangle of non-profit groups and shell uh, companies is that Mr. Singham works closely with the Chinese government media machine and is financing its propaganda worldwide. तो ये न्यूयॉर्क टाइम्स ने ये खुलासा किया था इन्वेस्टिगेशन इन्वेस्टिगेशन करके दो महीने पहले, और उसके साथ में ही और भी कई सारी बातें दिल्ली पुलिस के या ईडी के हाथ में लगी होंगी, तभी उस आज एक साथ में इतनी जगहों पर ये कार्रवाई हुई है। और मैं तो चाहता हूँ कि इस पर सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए और इस पूरे के पूरे नेटवर्क को एक्सपोज करना आवश्यक है। और देखिए, जो Abhisar Sharma या ये पूरा का जो हम लेफ्ट का इकोसिस्टम देखते हैं, वो किस प्रकार से कुछ Bollywood की प्रोपेगेंडा फिल्मों को भी वो कैसे Promote करते हैं, ये हमने देखा है। अब मैं कोई किसी पर आरोप नहीं लगा रहा यहाँ पर, पर मैंने जो ऑब्जर्व किया, मैंने जो देखा, मैं वो केवल यहाँ पर बता रहा हूँ कि हम ये देखते हैं कि कैसे कुछ प्रोपेगेंडा फिल्मों को एक सिस्टमेटिक वे में Promote किया जाता है। यही इकोसिस्टम, हालांकि मैंने देखा हुआ है कि एक जर्मन यूट्यूबर जो देश के विरोध में हमेशा प्रोपेगेंडा, भारत विरोधी प्रोपेगेंडा स्प्रेड करता है, उसके जो कुछ पेड बॉट्स या जो भी होंगे, वो किस प्रकार से इसी इन्हीं प्रोपेगेंडा फिल्मों को वो कैसे Promote करते हैं, गाली गलौज देना, रेप थ्रेट्स देना, डेथ थ्रेट्स देना। मैंने तो कम से कम देखा पिछले कुछ समय में जो कुछ ऐसे कमेंट्स वगैरह आए हैं, उनके वो जो प्रोफाइल्स आदि होते हैं या जो चैनल जो जो ये कमेंट करते हैं उनके नाम पर क्लिक करके जब हम देखते हैं तो दिखती है लिस्ट वो किन्हें फॉलो कर रहे हैं, क्या है। और ज़्यादातर अकाउंट्स तो अभी पिछले कुछ एक महीने में, दो महीने में, छः महीने में अभी हाल ही में क्रिएट हुए हमें दिखाई देते हैं। तो ये पूरा जो नेटवर्क कहिए या जो भी है, इसकी जांच होना आवश्यक है कि इतने करोड़ों करोड़ों रुपए कैसे इस इकोसिस्टम के द्वारा कुछ प्रोपेगेंडा फिल्मों को या प्रोपेगेंडा को स्प्रेड करने के लिए कैसे खर्च किए जा रहे हैं। और ऐसे जिन पर आरोप लगे हुए हैं, China से फंडिंग के, और ये कोई लाख दो लाख की, बीस पच्चीस लाख की बात नहीं है, करोड़ों की बात है ये। ये जो फंडिंग के आरोप लगे हुए हैं NewsClick पर, करोड़ों के फंडिंग के ये आरोप लगे हुए हैं। और आश्चर्य की बात देखिए, ये पूरा लेफ्ट का इकोसिस्टम अभी इनको डिफेंड करने के लिए <laughs> सामने आ गया है। मतलब China से फंडिंग ले, उसके सबूत हाथ में लगे, फिर भी कार्रवाई नहीं होनी चाहिए भाई, ऐसा थोड़ी ना होता। और यही वो लोग हैं जो आ, कुछ राष्ट्रवादी किसी पत्रकार पर कभी कोई कार्रवाई, झूठे बिल्कुल फेक केसेस में कार्रवाई होती तो ये पूरा उछल उछल कर उसको सेलिब्रेट करते हैं। रोहित सरदाना जी की आ, जब मृत्यु हुई थी उसके बाद में ये कैसे सेलिब्रेट कर रहे थे वो भी हमने देखा। पर अभी जब टेरर एक्टिविटीज़ और टेरर फंडिंग के अंडर <clears throat> UAPA के अंडर जब केस रजिस्टर किया गया है, इतनी सारी बातें हमारे सामने आई है, उसके बाद भी भाई कार्रवाई मत करो, नहीं तो भाई हम छाती कूटने लगेंगे। हमारे जो कुछ है इनके गिल्ड वगैरह <laughs> ऑर्गेनाइजेशंस तथाकथित पत्रकारों के, जिसमें ज़्यादातर लेफ्टिस्ट ही बैठे हुए हैं, वो तुरंत छाती कूटने लग जाएंगे, विरोध करने लग जाएंगे। तो भाई ये तो इस पर तो सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। मोदी सरकार को इस पर कठोरता से इस पूरे नेटवर्क पर कार्रवाई करनी चाहिए। और इसके लिंक तार कहाँ कहाँ पर जुड़े हुए हैं, हम देखते हैं फिल्में भी ऐसी है जिनका अचानक से China में हम सैकड़ों करोड़ का कलेक्शन देखते हैं। तो ये क्या है, इसके पीछे क्या कारण है, नहीं है, ये ये भी तो जांच होनी चाहिए ना, पता तो चल, इस पर कम से कम जांच तो हो, सही गलत जो भी है वो बातें सामने आए। अगर वो जेन्युइन है तो जेन्युइन, गलत है तो गलत, कम से कम जांच तो होनी चाहिए। क्योंकि China से फंडिंग हम यहाँ पर इन पत्रकारों को देखते हैं, पर इसके आ, कुछ कला और साहित्य के क्षेत्र से, आर्ट एंड लिटरेचर से क्या कनेक्शन है, आ, कुछ प्रोडक्शन हाउसेस से या जो भी है, इसकी जांच होनी चाहिए। बहुत आ, अंदर तक इसके तार जुड़े हुए होंगे ऐसा लगता है। बाकी इस पूरे विषय पर आपके विचार क्या है मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।